ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, भाई के खुशहाल जीवन के लिए, उसकी लंबी आयु के लिए रक्षाबंधन पर भाई की कलाई पर राखी बांधने से पहले इन पांच देवताओं को राखी बांधना शुभ होता है। किन किन देवताओं को राखी बांधनी चाहिए, साल 2023 में रक्षाबंधन कब का रहेगा, 30 या 31 अगस्त का, और राखी बांधते समय भाई बहनों को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि सावन के महीने में रक्षाबंधन का त्यौहार किस दिन मनाया जाएगा, क्योंकि इस बार रक्षाबंधन को लेकर लोगों के मन में असमंजस की स्थिति है कि रक्षाबंधन 30 तारीख का रहेगा या 31 अगस्त का। हर साल सावन महीने की पूर्णिमा तिथि पर रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। इस साल पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त को है, लेकिन 30 अगस्त को भद्रा का साया होने की वजह से राखी बांधने का कोई शुभ मुहूर्त नहीं है। उसको लेकर लोगों में असमंजस की स्थिति है कि राखी हमें 30 को बांधे या 31 को बांधे। ऐसा इसलिए क्योंकि हिंदू धर्म में माना जाता है कि यदि श्रावण पूर्णिमा पर भद्रा का साया हो तो भद्रा काल तक राखी नहीं बांधी जाती। भद्रा काल समाप्त होने के बाद ही राखी बांधनी चाहिए, क्योंकि भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ माना जाता है। 30 अगस्त को पूरा दिन भद्रा का साया होने के कारण राखी बांधने के लिए कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है। तो ऐसे में चले जानते हैं राखी बांधने के लिए शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। दोस्तों, पंचांग के अनुसार सावन महीने की पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से शुरू होगी और इसका समापन 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पांच मिनट पर होगा। लेकिन 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि की शुरुआत के साथ ही भद्रा शुरू हो जाएगी। वैसे तो 30 अगस्त को रात को 9 बजे भद्रा समाप्त हो जाएगी, लेकिन कहा जाता है रात में रक्षा सूत्र नहीं बांधना चाहिए, इसलिए 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पांच मिनट से पहले आप राखी बांध सकते हैं। 31 अगस्त को 5 बजे के बाद से लेकर सुबह सात बजकर पांच मिनट तक राखी बांधने का शुभ समय है। चलिए जानते हैं राखी बांधते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। रक्षाबंधन वाले दिन भाई बहनों को स्नान करने के बाद राखी बांधनी चाहिए। शुभ मुहूर्त में राखी बांधते समय सबसे पहले भाई को अपने सिर पर रुमाल या कोई भी कलावा रख लें, नंगा सर नहीं होना चाहिए। माना जाता है खाली सिर पर राखी बांधवानी शुभ नहीं होती। साथ ही राखी बंधवाते समय भाई का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए, पश्चिम या दक्षिण दिशा की ओर राखी बंधवाना शुभ नहीं होता। बहन भी इस चीज का ध्यान रखे कि उनका मुख भी राखी बांधते समय दक्षिण या पश्चिम दिशा में ना हो। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके राखी बांधना शुभ नहीं माना जाता। चलिए अब जानते हैं भाई की कलाई पर राखी बांधने से पहले किन किन देवताओं को राखी बांधनी चाहिए ताकि भाई का जीवन खुशहाल हो, उसकी आयु लंबी हो। दोस्तों, भगवान गणेश शुभ के देवता माने जाते हैं। किसी भी मांगलिक कार्य करने से पहले इनकी पूजा की जाती है। तो गणेश जी की कृपा से जीवन के सभी विघ्न हर लेते हैं, सभी हमारे कष्टों का अंत होता है। इसलिए रक्षाबंधन के दिन बहनों को सबसे पहले भगवान गणेश को राखी जरूर बांधनी चाहिए। सावन का महीना है, भगवान शिव को समर्पित है, तो रक्षाबंधन सावन के आखिरी दिन है। तो ऐसे शुभ मुहूर्त में कहा जाता है कि इस दिन भगवान शंकर को राखी बांधने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी और आपके भाई का जीवन भी खुशहाल होगा। तो भाई की कलाई पर राखी बांधने से पहले भगवान शिव को भी आप राखी बांध सकते हैं। हनुमान जी को भगवान शिव के रुद्र अवतार माना जाता है। माना जाता है कि हनुमान जी को राखी बांधने से कुंडली में मंगल का प्रभाव कम होता है, साथ ही बल बुद्धि की प्राप्ति होती है। तो ऐसे में मंगल के प्रभाव को कम करने के लिए, बल बुद्धि के लिए भाई की कलाई पर राखी बांधने से पहले भगवान हनुमान जी को राखी जरूर बांधे। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शिशुपाल का वध करते समय भगवान श्री कृष्ण के हाथ से खून बहने लगा था और खून को रोकने के लिए द्रौपदी ने अपनी साड़ी का पल्लू फाड़कर श्री कृष्ण के हाथ में बांधा था।
इसके बाद द्रौपदी का चीरहरण जब किया जा रहा था तो उस समय भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी की रक्षा की थी। ऐसे में इस दिन भगवान कृष्ण को राखी बांधने से हमेशा आपकी रक्षा होती है, तो इस दिन भगवान श्री कृष्ण को राखी जरूर बांधिएगा। रक्षाबंधन के दिन नाग देवता को राखी अर्पित करने की परंपरा है। माना जाता है नाग देवता को राखी अर्पित करने से सर्प दोष का भय खत्म होता है, काल शब्दों से मुक्ति मिलती है, साथ ही भाई बहन के जीवन में आने वाली सभी परेशानियों का अंत होता है। तो दोस्तों, आप भी राखी बांधते समय इन बातों का जरूर ध्यान रखें। राखी बांधते समय दिशा का जरूर ध्यान रखें कि आपका मुख किस दिशा में है, और राखी बांधने से पहले इन देवताओं को राखी बांधना शुभ होता है। तो भाई की कलाई पर उसकी लंबी आयु के लिए, उसके खुशहाल जीवन के लिए इन देवताओं को राखी बांधना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आवाज़ सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही जानकारी और आपको मिल सके। तो चलिए मैं तो नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। भगवान शिव के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव लिखना ना भूलें।